सोमनाथ का ये मंदिर
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने आज सोमनाथ मंदिर के इतिहास का जिक्र करते हुए कहा कि आस्था को आतंक से कुचला नहीं जा सकता। साथ ही उन्होंने कहा कि आतंक के दम पर साम्राज्य खड़ा करने वालों का अस्तित्व स्थायी नहीं है। प्रधानमंत्री मोदी के बयान को afghanistan में तालिबान के कब्जे से जोड़कर देखा जा रहा है।
सत्य को असत्य से हराया नहीं जा सकता, आस्था को आतंक से कुचला नहीं जा सकता।
ए I am I am अध्यक्ष असदुद्दीन ओवैसी ने तालिबान को लेकर दिए बयान पर समाजवादी पार्टी के सांसद शफीकुर रहमान बर्क के खिलाफ देशद्रोह का मुकदमा दर्ज किए जाने पर सवाल उठाए हैं। साथ ही उन्होंने भारत में महिलाओं के हालात की तुलना afghanistan से की है।
हरदोई में एक शख्स सरे रोड पर बीवी को मार मार कर खत्म कत्ल कर दिया। भारत में उसकी बात नहीं, वहां गई पूरा वहां पे बड़ी मोहब्बत हो गई आपको।
केंद्रीय मंत्री अनुराग ठाकुर ने ओवैसी को राजनीति न करने की सलाह दी है।
मैं सभी से आग्रह करता हूं कि परिस्थितियों को देखकर और भारत के नागरिकों की रक्षा सुरक्षा के लिए मर्यादित बयान दें, राजनीति इस पर ना करें।
afghanistan से भारतीयों को सुरक्षित वापस लाने की मुहिम के तहत कल सुबह एक और सी सेवनटीन ग्लोब मास्टर विमान दो सौ बीस भारतीयों और सत्तर अफगानी नागरिकों को लेकर गाजियाबाद के हिंडन एयरबेस पहुंचेगा। इनमें afghanistan में रह रहे सिख समुदाय के लोग और afghanistan के कुछ सांसद भी शामिल हो सकते हैं। सूत्रों के मुताबिक तालिबान के आतंकी बुधवार को कांधार और हेरात में भारत के कॉन्सुलेट में दाखिल हुए थे। सूत्रों का कहना है कि तालिबान ने यह कार्रवाई पाकिस्तान की खुफिया एजेंसी I S I के इशारे पर की। afghanistan के ताजा हालात को लेकर आज नाटो देशों के विदेश मंत्रियों की वर्चुअल बैठक हुई। इस बैठक में मानवाधिकार के उल्लंघन पर चिंता जताई गई। साथ ही तालिबान से हिंसा रोकने को कहा गया। वहीं तालिबान ने एयरपोर्ट पर भीड़ को रोकने के लिए फायरिंग की। एयरपोर्ट पर तालिबान के आतंकियों से अपनी बच्ची को बचाने के लिए एक महिला ने उसे एक सैनिक को सौंप दिया। afghanistan की महिलाओं ने देश में लोकतांत्रिक सरकार और अपने अधिकारों की मांग करते हुए काबुल में विरोध प्रदर्शन किया। आतंकी संगठन हिजबुल मुजाहिदीन का सरगना सैयद सलाउद्दीन भारत के खिलाफ जम्मू कश्मीर में नई साजिश रच रहा है। सूत्रों के मुताबिक सलाउद्दीन तालिबान से मदद की उम्मीद लगाए है। उसने afghanistan में तालिबान की वापसी पर खुशी जताते हुए शुभकामनाएं दी हैं। सैयद सलाउद्दीन ने ऑनलाइन संदेश में कहा है कि
मैं अल्लाह से प्रार्थना करता हूं कि वो इस्लामिक अमीरात को मजबूत करे ताकि वो भारत के खिलाफ कश्मीरियों की सहायता करे।
पठानकोट हमले का मास्टरमाइंड सैयद सलाउद्दीन इस वक्त पाकिस्तान के कब्जे वाले कश्मीर यानी पी ओ के में छिपा है।
कांग्रेस पार्टी के अंतरिम अध्यक्ष सोनिया गांधी ने विपक्षी नेताओं के साथ अहम बैठक की। वर्चुअल माध्यम से हुई इस मीटिंग में महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे, पश्चिम बंगाल की मुख्यमंत्री ममता बनर्जी और एन सी पी अध्यक्ष शरद पवार समेत उन्नीस पार्टियों के बड़े नेता मौजूद रहे, लेकिन समाजवादी पार्टी इस बैठक में शामिल नहीं हुई। बैठक में सोनिया गांधी ने कहा कि दो हज़ार चौबीस के लिए सभी को एकजुट होना होगा। राष्ट्रहित के लिए न सिर्फ संसद में बल्कि संसद के बाहर भी एकजुट हों। सरकार के अहंकार की वजह से मानसून सत्र बर्बाद हुआ। विपक्ष की एकता की वजह से ओ बी सी बिल में संशोधन करना पड़ा। विपक्ष ने मोदी सरकार को घेरने की रणनीति पर भी चर्चा की। आज प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने सोमनाथ मंदिर से जुड़ी कई परियोजनाओं का उद्घाटन और शिलान्यास किया। सोमनाथ मंदिर परिसर के बाहर समुद्र दर्शन पैदल पथ का उद्घाटन पी एम मोदी ने किया।
आज मुझे समुद्र दर्शन पथ, सोमनाथ प्रदर्शन गैलरी और जीर्णोद्धार के बाद नए स्वरूप में जूना सोमनाथ मंदिर के लोकार्पण का सौभाग्य मिला है।
मंदिर के बाहर श्रद्धालुओं के लिए करीब एक किलोमीटर लंबा पैदल पथ बनाया गया है, जिस पर चलकर श्रद्धालु समुद्र दर्शन कर सकते हैं। मंदिर परिसर में ही सोमनाथ प्रदर्शनी केंद्र का भी प्रधानमंत्री मोदी ने उद्घाटन किया। सोमनाथ मंदिर के ठीक सामने पार्वती मंदिर की आधारशिला रखी। पार्वती मंदिर को बनाने में कुल तीस करोड़ रुपए खर्च किए जाएंगे। पार्वती मंदिर में सोमपुरा सलाद शैली में मंदिर का निर्माण, गर्भगृह और नृत्य मंडप बनाया जाएगा। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने अहिल्याबाई होलकर मंदिर का भी उद्घाटन किया। साढ़े तीन करोड़ रुपए की लागत से अहिल्याबाई मंदिर का पुनर्निर्माण श्री सोमनाथ ट्रस्ट द्वारा कराया गया है। कोरोना वायरस के खिलाफ भारत को छठी वैक्सीन मिल गई है। जायडस कैडिला की कोरोना वैक्सीन को केंद्र सरकार ने इमरजेंसी इस्तेमाल की मंजूरी दे दी है। इस वैक्सीन का नाम जायकोव डी है। ये वैक्सीन तीन डोज की होगी। साथ ही ये वैक्सीनेशन नीडल फ्री होगा। जायकोव डी दुनिया की पहली DNA आधारित वैक्सीन है और भारत बायोटेक की कोवैक्सीन के बाद दूसरी स्वदेशी वैक्सीन है। साथ ही कंपनी का दावा है कि ये वैक्सीन बारह साल से ज्यादा उम्र के लोगों के लिए भी पूरी तरह सुरक्षित है। भारत को कोरोना के खिलाफ अब तक जो छह वैक्सीन मिल चुकी हैं, उसमें सीरम इंस्टीट्यूट की कोविशील्ड, भारत बायोटेक की कोवैक्सीन, रूस की स्पुतनिक वी, अमेरिका की मॉडर्ना, अमेरिका की जॉनसन एंड जॉनसन और अब जायडस कैडिला की जायकोव डी शामिल हैं। छत्तीसगढ़ के नारायणपुर में आज नक्सली हमला हुआ है। नक्सली हमले में I T B P के दो जवान शहीद हो गए, जिसमें I T B P के असिस्टेंट कमांडेंट सुधाकर शिंदे और I T B P के ए एस आई गुरमुख सिंह शामिल हैं। हमले के बाद नक्सली एक ए के सैंतालीस राइफल, दो बुलेट प्रूफ जैकेट और एक वायरलेस सेट लूटकर फरार हो गए। ये हमला I T B P camp Kademeta से करीब छह सौ मीटर की दूरी पर हुआ है। हमले के बाद नक्सली फरार हो गए।
जम्मू कश्मीर के अवंतीपुरा में सुरक्षा बलों को बड़ी कामयाबी मिली है। सुरक्षा बलों ने एनकाउंटर में दो आतंकियों को मार गिराया है। मारे गए आतंकियों में से एक मुसैब मुख्ताक है, जो लुरगाम में जावेद मलिक की हत्या में शामिल था, जबकि दूसरे आतंकी की पहचान नहीं हो पाई है। वहीं जम्मू कश्मीर के आरसपुरा में महिलाओं ने बी एस एफ जवानों के हाथों में राखियां बांधी। इस मौके पर जवानों ने कहा कि उन्हें घर जैसा माहौल लग रहा है।
Presenting Zee News app available on Google Play and App Store. Download it now.